नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। और बड़ी खबर की शुरुआत संजय राउत से कर रहे हैं। जी हाँ, शिवसेना सांसद संजय राउत क्या जल्द ही जेल से रिहा होने वाले हैं? क्या जेल से रिहा होंगे तो बीजेपी की तरफ जाएंगे? ये सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि जो मौजूदा समय के हालात महाराष्ट्र में इस वक्त दिखते नजर आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं बता रहे हैं कि बीजेपी अब ये कोशिश कर रही है कि राउत को अपनी तरफ मिलाया जाए। हालांकि राउत भी बीजेपी की तरफ जाने का पूरा मन बना रहे हैं। दरअसल राउत एक वक्त में जब उद्धव ठाकरे की सरकार महाराष्ट्र में थी तो किस तरह से लगातार जमकर निशाना साधा करते थे, बीजेपी पर, आरएसएस को घेरा करते थे। लेकिन आज कहीं ना कहीं जो स्थिति बनी है, आज कहीं ना कहीं जो हालात बने, वो सीधे तौर पर ये इशारा कर रहे हैं कि राउत जो हैं अगर उद्धव ठाकरे से नाराज़ होते हैं या उद्धव ठाकरे का रोल जिस तरह महाराष्ट्र में हम देख रहे हैं कि धीरे-धीरे कम होता चला जा रहा है, क्या वाकई आने वाले वक्त में बीजेपी की तरफ जाएंगे, बीजेपी से हाथ मिला लेंगे? हालांकि देखा जा रहा है कि जो विपक्षी पार्टी के नेता इस वक्त डरे हुए हैं वो लगातार बीजेपी की तरफ भाग रहे हैं, लगातार बीजेपी की तरफ उनकी जो गति है वो देखी जा रही है। तो क्या महाराष्ट्र में एक और बड़ा झटका उद्धव ठाकरे को लगने वाला है? क्या उद्धव ठाकरे के लिए और ज़्यादा जो मुश्किलें हैं वो बढ़ती चली जाएंगी? तो ऐसे में तमाम सवाल इस वक्त जो खड़े हो रहे हैं। हालांकि अपने दर्शकों को बता दें कि 10 तारीख के लिए जो है वो सुनवाई टल गई है संजय राउत की, और माना जा रहा है कि 10 तारीख की रिहाई के बाद जब जेल से रिहा होंगे संजय राउत तो आने वाले वक्त में बीजेपी की तरफ जरूर रुख कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले समय को लेकर उन्होंने कहा था कि माहौल जैसा रहेगा उसको लेकर कदम उठाएंगे। कुछ वक्त पहले ये भी कहा था कि अगर बीजेपी से बात बन जाती है, जबकि बीजेपी ने ऑफर तक दिया था, तो ये तमाम तरह की चीज़ें इस वक्त निकल कर सामने आ रही है कि बीजेपी जो ऑफर कहीं ना कहीं दे रही है, जिस तरह से बीजेपी आज लगातार काम कर रही है, इसका मतलब है कि वो न सिर्फ शिवसेना का रोल ख़त्म कर रही है बल्कि और जो बचे कुचे नेता हैं उन्हें अपनी तरफ मिला रही है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।